हेलो एवरीवन, आज हम बनाएँगे मूंग दाल से बहुत ही टेस्टी चटपटे मज़ेदार पकौड़े, जिसे बनाना बहुत ही आसान है, खाने में बहुत ज़्यादा ये स्वादिष्ट होती है। अभी तो बरसात की सीज़न चल रहा है तो आप ये गर्मा गर्म पकौड़े बना के बारिश का ज़रूर आनंद ले, जिसे बनाना बहुत ही आसान है, कम मेहनत में बन के तैयार हो जाती है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए फ्रेंड तो लाइक और शेयर करना ना भूले। तो देखते हैं ये Pakoda को हम आज कैसे बना के तैयार किए। उसके लिए मैं यहाँ पे एक कप मूंग दाल को एक से डेढ़ घंटे तक भिगो के ले लिया। अगर आपको जल्दबाजी है तो थोड़ा सा गुनगुना पानी में इसे डाल दे, ये जल्दी से फूल के तैयार हो जाता है। तो देख सकते हैं अच्छे से ये सॉफ्ट हो गया है। तो इसे पानी से अलग करके हम रख लिया। अब इसे हम मिक्सी के जार में डाल देंगे। तो सारा दाल ना इसमें नहीं डालना है, थोड़ा सा दाल हमें बचा लेंगे जिसे हमें आगे ज़रूरत लगेगी। अब इसमें हम छः से सात कलियाँ लहसुन डाल देंगे, दो हरी मिर्च डाल देंगे, तो मिर्च आप अपने पसंद से डालें। एक इंच अदरक का टुकड़ा डाल देंगे और इसी के साथ इसमें हम दो चम्मच के करीब पानी डालेंगे और ढक्कन बंद करके दरदरा सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो ज़्यादा फाइन पेस्ट नहीं बनाना है, दरदरा सा पेस्ट हम बना के एक बाउल में रख लिए हैं। और जो साबुत जो हम मूंग दाल बचाए थे इसमें डाल देंगे और इसमें हम आधी छोटी चम्मच अजवाइन डालेंगे और इसी के साथ हम दो मीडियम साइज़ के प्याज को लंबाई में इस तरीके से कट करके ले लिए हैं। प्याज देने से ना ये पकौड़े और भी ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। बारीक कटा हुआ धनिया की पत्ती डाल देंगे, एक छोटी चम्मच साबुत जीरा डालें। अब जीरा पाउडर भी दे सकते हो, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, एक छोटी चम्मच मिर्च पाउडर डालेंगे, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला डालेंगे और टेस्ट के अनुसार नमक डाल देंगे। तो नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डालें। आधी छोटी चम्मच आमचूर पाउडर डालेंगे। तो मसाला की क्वांटिटी ना आप अपने पसंद से कम या ज़्यादा दे सकते हैं। इसे मिक्स कर देंगे। तो इस तरीके से इसे मिक्स कर देंगे। तो देखिए हमारी पकौड़े वाली जो मिश्रण है बनके तैयार हो गई। इस तरीके से लेंगे और पकौड़े को हम तल के रेडी कर लेंगे। तो देखिए गैस ऑन करके ऑयल को हम गर्म कर लिए हैं। तो ऑयल का टेम्परेचर ना मीडियम टू लो होना चाहिए, तो ज़्यादा हाई भी नहीं होना चाहिए, एकदम मीडियम टेम्परेचर पे हम पकौड़े को तल के रेडी कर लेंगे। तो इस तरीके से हाथ पे थोड़ा सा पानी लगा लेंगे और इस तरीके से पकौड़े हम डालते जाएँगे। आप चाहे तो थोड़ा छोटा या बड़ा पकौड़े बना के तैयार कर सकते हैं। इसे हम एक तरफ से अच्छे से सेक लिए हैं, इसे पलट देंगे और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पे पकौड़े को तल के रेडी कर लेंगे। तो देखिए पकौड़े अच्छे से तल गए हैं, तो इसे निकाल लेंगे। इसी तरीके से बाकी के बैचेस को भी फ्राई करके रेडी कर लेंगे। तो देखिए सेकेंड बैच भी अच्छे से ये सीख गया है, अच्छे से क्रिस्पी हो गया है। इसे अब हम निकाल लेंगे। तो इस तरीके से झाड़े पे निकाल कर रखेंगे ताकि इसका जो भी एक्स्ट्रा ऑयल होगा सारा ऑयल निकल जाएगा। तो देखिए पकौड़े झटपट से बन के तैयार हो गई। इसे हम गर्मा गर्म सर्व कर लेंगे। इसे हम टमाटर केचप, कच्चे केले की चटनी के साथ सर्व किए हैं। तो देख सकते हैं गर्मा गर्म पकौड़े बन के तैयार हो गई है। इसे बनाना बहुत ही आसान है, खाने में बहुत ज़्यादा ये स्वादिष्ट होती है और ये झटपट से बन के तैयार हो जाती है। तो अभी तो बरसात का मौसम चल रहा है, तो आप ये बरसात में ये पकौड़े बना के ज़रूर इंजॉय करें। बनाना जितना आसान है, खाने में उतना ही ज़्यादा स्वादिष्ट होती है।
इस तरीके से आप एक बार recipe ट्राई कर लिए तो बार बार बनाना पसंद करेंगे। मेरी recipe कैसी लगे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। वीडियो पसंद आए फ्रेंड तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। मैं आप लोग के लिए रोज़ न्यू न्यू recipe लेके आती रहूँगी। फिर मिलती हूँ एक मज़ेदार recipe के साथ। Take care, bye bye.